क्रिया कलाप 9 इस क्रिया कलाप के लिए आपको रियो की पत्ती या किसी शैवाल, एक सुक्ष्म दर्शी, स्लाइट, कवरसलिप, आलपिन की जुरुरत होगी रियो की पत्ती के उपरी सतह की एक बारिक परत निकाल लें इसकी स्लाइट बनाकर इसमें रंधरों को देखने की कोशिश कीजिए रंधर के दिवार की सेम के बीच के आकार की कोशिकाओं को ध्यान से देखें, इसमें हरा भाग दिखेगा अब रंधर को सुक्ष्म दर्शी के उच्च आवर्धन में देखें रंद्रक के दिवार की कोशिकाओं का हरा अंग हरित लवक है यही किसी शैवाल में देखना होता तो आलपीन की नोक से शैवाल का एक धागा नुमा सनरचना अलग कर लें इस धागे नुमा सनरचना को सुक्ष्म दर्शी में देखें तो धागों के गुच्छे से नजर आता है इन में हरा अंग दिखता है यही हरित लवक है अपने अवलोकन का चित्र जरूर बनाए प्रकाश संसलेशन की प्रक्रिया के लिए पौधों को किन पदार्थों की जरूरत होती है पौधों के हरित लवक तक ये पदार्थ कैसे पहुँचते होंगे क्या आप जानते हैं हरित लवक का व्यास किसी माइटो कॉंड्रिया से लगभग दुगुना होता है हरित लवक दोहरी जिल्ली युक्त सनरचनाएं होती है दोनों जिल्ली के अलावा एक और जिल्ली पाई जाती है जिसे से थैली जैसी सनरचना संगठित होती है जिसे थोईल काईट कहते हैं थोईले कैट सिकों के चटों की भाती धेर के रूप में मिलते हैं जिने ग्रेना कहते हैं जिल्लियों के बीच भरे पदार्थ को स्ट्रोमा कहते हैं जूलियस वॉन सेक्स ने पहली बार उनीसी सदी में अपने प्रयोगों के माध्यम से दर्शाया कि हरे पत्यों में स्टार्च के कन प्रकाश संसलेशन की क्रिया के फलसोरू बनते हैं। उन्होंने यह भी दर्शाया कि प्रकाश संसलेशन के लिए आवश्यक रंजक पर्ण हरित लवकों में पाय जाते हैं। जैसे ग्लूकोज के अलावा अमीनो अमल वसीय अमल आधी भी संसलेशित होते हैं। साथ ही यह पौधों की प्रतिरक्षा प्रणाली में अहम भूमी का निभाते हैं। कक्षा नवी में हमने पढ़ा कि हरित लवक पौधे की कोशिकाओं में सहजीविता से बना अंग है। पौधे की कोशिकाएं इनका निर्मान नहीं कर पाती हैं। और आनुवन्शिक रूप से ये एक जनक कोशिका या जनक पौधे से संतान तक पहुँचते हैं। पौधों के बीज में इनके अनुवन्शिक पदार्थ पाए जाते हैं।